Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। बात करेंगे आज की तीन सबसे महत्वपूर्ण अपडेट्स की। ऐसे तीन सवाल जो आप लोग लगातार पूछ रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे वीडियो 2018 री EXAM के बारे में, कब ये परीक्षा होगी, इससे संबंधित नोटिस कब देखने को मिलेगी। बात करेंगे इसके बाद नए आयोग के गठन में और परीक्षाओं के बारे में कि कब आपके EXAM कराए जाएंगे। और फिर फाइनली बात करेंगे DSSSB की, TGT, PGT और पीआरटी के नए विज्ञापन के बारे में। लास्ट तक बने रहें, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना।
आज हम बात करेंगे DSSSB PRT की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है सहायक अध्यापक प्राथमिक भर्ती के लिए। दोस्तों ये बुक आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाला है। देख सकते हैं इस बुक में आपको जीएस मिल जाएगा, रीजनिंग देखने को मिलेगा, संख्यात्मक योग्यता, English लैंग्वेज, सामान्य Hindi, शिक्षण विधियाँ। तो DSSSB के सिलेबस के आधार पर इसे तैयार किया गया है। 4500 से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न हैं, व्याख्यात्मक हल सहित 25 आपको सॉल्व पेपर मिलेंगे दोस्तों, जिससे आप अपने EXAM की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। यदि आपको ये बुक लेनी है ऑनलाइन तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स दी गई हैं, और यदि आपको ये किताबें लेनी है ऑफलाइन मार्केट से तो वहाँ पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाती हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं वीडियो 2018 री EXAM के बारे में। यूपी ट्रिपल एस सी ने 2018 में इसका विज्ञापन निकाला था, परीक्षा कराई, उसके बाद विवाद बढ़ा, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, परीक्षा को रद्द कर दिया गया। 2018 से 2023 यानी 5 साल हो गए, अब दोबारा से इसकी परीक्षा होने जा रही है और EXAM दोस्तों आपका जून महीने में होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। जानकारी ये मिल रही है कि 18 जून को परीक्षा आपकी हो सकती है। विचार विमर्श हो रहा है दोस्तों 18 जून को परीक्षा कराने की। वीडियो 2018 री EXAM को लेकर एक मीटिंग यूपी ट्रिपल एस सी में हो चुकी है और इस पर अब फाइनल मुहर लगना बाकी है। इस समय यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा लगातार नोटिसें जारी हो रही हैं और वीडियो 2018 के संबंध में ये जानकारी मिल रही है कि आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण मीटिंग होनी है और इसके बाद फाइनली फैसला हो जाएगा कि EXAM आपका किस दिन एग्जैक्टली होना है। तो बहुत ही जल्द नोटिस देखने को मिल जाएगी दोस्तों, आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो। जून में EXAM होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। पिछली बार ये EXAM दो दिनों में हुआ था, तो 17-18 या 18-19 जून को EXAM कराने पर फाइनल मुहर लग सकता है। और काफ़ी छात्र ये पूछ रहे थे कि पिछली बार हमने फॉर्म भरा था, EXAM नहीं दिया था, क्या हम दोबारा से परीक्षा दे पाएंगे? इन सब चीज़ों पर भी दोस्तों फाइनल मुहर लगेगी। जहां तक मेरा मानना है, यदि आपने पिछली बार फॉर्म भरा था, यदि आपका एडमिट कार्ड पिछली बार आया था तो इस बार भी आएगा, चाहे आपने पिछली बार EXAM दिया हो या ना दिया हो। वीडियो 2018 में पेट का कोई चक्कर है नहीं, यूपी ट्रिपल एस सी का पेट आपने दिया हो या ना दिया हो, आप वीडियो 2018 का EXAM दे सकते हैं, चूँकि पेट बाद में आया था, वीडियो की परीक्षा पहले हुई थी। तो वेट कर लीजिए, आज कल या परसों तक आपको कुछ ना कुछ यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से देखने को जरूर मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों आज की दूसरी अपडेट की, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग की। आपको पता ही है कि अब जो भी नई भर्तियां होनी है या जो पुराने लंबित परीक्षाएं हैं अब नए आयोग से होंगे, क्योंकि पुराने आयोगों को अब बहाल नहीं किया जा रहा है। इस महीने उम्मीद थी कि नए आयोग के प्रारूप पर मुहर लग जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। जानकारी ये निकल कर आ रही है कि अब अगले माह मई अंत तक जो नया प्रारूप है, जो ड्राफ्ट है, उस पर कैबिनेट की मुहर लगेगी। चूँकि नए आयोग के प्रारूप में बहुत सारे बदलाव हो गए हैं तो इस पर अब फाइनल मुहर लगनी है। उसके बाद दोस्तों इस आयोग के गठन पर तैयारियां तेज होंगी। तो 15 मई के बाद नए आयोग पर फाइनल डिसीजन ले लिया जाएगा और उसके कम से कम 2 से 3 महीने बाद ही आयोग पूरी तरीके से गठित होगा, EXAM कराने के लिए तैयार होगा। तो इसका मतलब साफ है कि परीक्षाओं में समय लगेगा। पहले पुरानी परीक्षाएं ही कराए जाने पर विचार है, चाहे वो उच्चतर की असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा हो विज्ञापन संख्या इक्यावन की, या फिर UP TGT PGT 2022 की परीक्षा हो। ये सब EXAM नए आयोग के गठन के कुछ ही दिनों बाद देखने को मिल जाएंगे। अपडेट ये भी निकल कर आई है कि नए आयोग के गठन के बाद जब अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति हो जाएगी, महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति हो जाएगी, तो एक EXAM कैलेंडर जारी किया जाएगा जिसमें पुरानी भर्तियों की परीक्षाएं, नए विज्ञापन के बारे में सभी चीज़ें बताई जाएंगी। UP TGT PGT या असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा की बात करें तो इस साल के अंत तक ही परीक्षाएं आपकी पॉसिबल हैं, उससे पहले EXAM होने की संभावना नहीं है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तो इस साल कोई उम्मीद है ही नहीं। यूपी टेट आपका जरूर इस साल के अंत तक एक देखने को मिल सकता है। बाकी जो नए विज्ञापन हैं वो अब अगले साल ही आएंगे। बात करते हैं डी ट्रिपल एस बी की नई भर्ती के बारे में। दिल्ली में एक बड़ी भर्ती होने जा रही है। डी ट्रिपल एस बी इस भर्ती को कराएगा। TGT PGT पीआरटी समेत लाइब्रेरियन और अन्य पदों पर मिलाकर कुल 16,000 से अधिक पद रिक्त हो गए हैं। हाईकोर्ट ने भी जवाब मांगा है। 23 मई को इस मामले में सुनवाई भी है। जवाब मांगा गया है उच्च न्यायालय के द्वारा कि आप इन पदों पर भर्ती कब तक करेंगे, क्या कार्रवाई हो रही है। उम्मीद है दोस्तों कि जो नई भर्ती है डी ट्रिपल एस बी की, इसका विज्ञापन अगले माह जारी कर दिया जाएगा। बम्पर पदों पर भर्ती होने जा रही है। तो जो भी छात्र इस भर्ती को टारगेट कर रहे हैं, आप अपने EXAM की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी तगड़ा होगा। दिल्ली में नौकरी पाना लाखों छात्रों का सपना होता है। ये एक ड्रीम जॉब है। किसी भी स्टेट के छात्र यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, तो कंपटीशन ऑटोमेटिक यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। आप यूपी के हों, बिहार के हों, राजस्थान के हों, कहीं के भी हों, यदि आप एलिजिबल हैं, एज क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, तो आप दिल्ली में आवेदन कर सकते हैं और राजधानी में रहकर देश की सेवा कर सकते हैं और अपनी भी एक अच्छी बेहतर लाइफ गुजार सकते हैं।
तो नया विज्ञापन जल्द आएगा। यदि मई में विज्ञापन नहीं आया किसी भी कारण से तो जून तक विज्ञापन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। डी ट्रिपल एस बी की पीआरटी की भर्ती में दोस्तों डीओई यानी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के भी पद हैं और इसी के साथ साथ नए अधियाचन एमसीडी के भी भेजे जा रहे हैं। एमसीडी की भी भर्ती डी ट्रिपल एस बी ही कराता है पीआरटी के लिए। तो कुछ बड़े अपॉर्चुनिटीज़ आपको आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। यूपी के छात्रों के लिए काफ़ी बेहतर ऑप्शन है डी ट्रिपल एस बी, क्योंकि यूपी में भर्ती तो पीआरटी की निकल नहीं रही है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए छात्र लगातार आंदोलन कर रहे हैं। 2018 के बाद कोई भर्ती हुई नहीं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद। तो आप डी ट्रिपल एस बी में ट्राई ज़रूर करिएगा। बाकी आगे जो भी अपडेट्स और जानकारी निकलेगी सूचना आपको दिया जाएगा। आप हमारे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.